Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2023 में आई हुई Netflix series LOCKWOOD AND CO को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इस सीरीज का एक ही सीजन आया है और मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि इसका दूसरा सीजन नहीं आने वाला है और उसके पीछे रीजन ये है कि जब ये प्रीमियर हुआ था नेटफ्लिक्स पे उस टाइम तो ये बहुत अच्छा कर रहा था, मगर बाद में ये हुआ कि क्रिटिक्स ने तो इसको काफी ज्यादा अप्रिशिएट करा और इसकी एक लॉयल फैन बेस भी बन गई, मगर नेटफ्लिक्स ने इसको बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करा और वो टॉप टेन पे बहुत टाइम तक नहीं रह पाया। इसी वजह से नेटफ्लिक्स ने आगे जाके इसको कंफर्म करा कि वो इसके सेकंड सीजन के साथ नहीं आगे बढ़ेंगे, मगर हम लोग फिर भी इसके एंड का जो क्लिफ हैंगर है उसको डिस्कस जरूर करेंगे। हमारी सीरीज की स्टार्टिंग होती है और हम यहाँ पे एक लड़की से मिलते हैं जिसका नाम होता है लूसी कार्लाइल। हमें मालूम चलता है कि वो अपने घर से भाग के लंदन आ गई है क्योंकि यहाँ पे वो एक गोस्ट हंटिंग की एजेंट बनना चाहती है। हमें यहाँ पे भी मालूम चलता है कि जो हमारी LOCKWOOD AND CO में जो यूनिवर्स चल रही है, जो पूरी दुनिया चल रही है, वहाँ पे एक इवेंट ऐसा हुआ है जो काफी ज्यादा मिस्टीरियस है और उसको यहाँ पे लोग द प्रॉब्लम करके बोलते हैं। हमें ये भी मालूम चलता है कि ये जो द प्रॉब्लम है वो बहुत पहले, सालों पहले नाइनटीन एटीज में हुआ था और ऐसा होने की वजह से जो पूरा हिस्ट्री है अर्थ का वही बदल गया था। अब प्रॉब्लम की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो प्रॉब्लम एक्चुअली में ये है कि जितने भी गोस्ट हैं, आत्माएं हैं, भूत हैं, वो किसी तरह से हमारी दुनिया में एंटर हो गए हैं, मगर तब भी इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो दिमाग में रखनी है। पहला ये कि वो सिर्फ और सिर्फ रात में ही दिखाई देते हैं और इसी चीज के चलते लंदन में हर रात का एक डेली कर्फ्यू लग चुका है कि इतने बजे के बाद अब रात में नहीं घूम सकते। दूसरा ये होता है कि उनको सिर्फ बच्चे जो होते हैं वही देख सकते हैं। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है आप इस चीज की एबिलिटी लूज कर देते हो और इस एबिलिटी को जिससे लोग उनको देख सकते हैं उनको टैलेंट बोला जाता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि जितने भी गोस्ट हैं उनको तीन अलग-अलग टाइप में डिवाइड किया गया होता है। पहले वाले वो होते हैं जो बहुत ज्यादा कॉमन होते हैं और सबसे ज्यादा वीक होते हैं, बेसिकली जैसे लर्कर्स हो गए या फिर शेड्स हो गए, वो आते हैं टाइप वन वाले में। और इनमें जो गोस्ट आते हैं उनको एक्चुअली में बिल्कुल मालूम नहीं होता कि वहाँ पे इंसान भी रह रहे हैं, मतलब कि they are totally oblivious to the fact कि वहाँ पे लिविंग बींग्स के बीच में वो भूत हैं। दूसरे आते हैं वो ये होते हैं भूत जिनकी थोड़ी सी इंटेलिजेंस ज्यादा होती है, तो वो एज कंपेयर टू पहले वाले जो टाइप है उनसे थोड़े से डेंजरस होते हैं और इतना ज्यादा हो जाते हैं कभी-कभी वो लोग डेंजरस कि कहीं ना कहीं वो आपको नुकसान तक पहुंचाना चाहते हैं। अब सबसे ज्यादा रेयरेस्ट की बात कर लें तो टाइप थ्री है और हमें यहाँ पे मालूम चलता है कि पूरी दुनिया में टाइप थ्री वाले कैटेगरी में दो ही भूत आते हैं। हमें यहाँ पे ये भी मालूम चलता है कि उन बच्चों के पास जिनके पास टैलेंट का भी एकदम सुप्रीम पावर है वही लोग इनसे कम्युनिकेट कर पाते हैं। और हम ऐसा जानते हैं सीरीज के दौरान में ही कि ऐसा टैलेंट लूसी के पास होता है।
हमने सीरीज के स्टार्टिंग में देख लिया होता है कि लूसी अपने घर से भाग गई होती है, लंदन आ गई होती है और वहाँ पे वो LOCKWOOD AND CO को ज्वाइन करती है। इसलिए नहीं क्योंकि वो बेस्ट एजेंसी है, मगर इसलिए क्योंकि उसने अपने रिज्यूम में झूठ बोला था और उसकी जितनी भी चीजें प्रैक्टिस उसको करनी थी वो सब उसने नहीं करी थी, मगर फिर भी इन्होंने उसको रख लिया था अपनी कंपनी में। और जैसे जैसे सीरीज आगे बढ़ती है हमको मालूम चलता है कि LOCKWOOD AND CO भले ही बहुत छोटी सी कंपनी है, मगर फिर भी वो अपने लाइफ के बहुत बड़े से केस में फंसते हैं। और वो बेसिकली केस होता है एक मिसिंग बोन ग्लास मिरर का, एक ऐसा रेलिक जिसमें सारे सवालों के जवाब हैं कि एक्चुअली में ये जो भूत है वो हमारी दुनिया में एंटर कैसे करे हैं। यहाँ पे हमें ये भी मालूम चलता है कि जो उस मिरर में देखता है उसको एक ना एक झलक मिल जाती है द एटर्नल की। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हमें एक्सप्लिसिटली नहीं बताया जाता कि ये जो द एटर्नल है वो, वो एक्चुअली में क्या चीज है। आगे हमें सीरीज में ये भी मालूम चलता है कि ये द बोन ग्लास जो है वो बहुत ही ज्यादा डेंजरस चीज है। वो इसलिए है क्योंकि इसमें सात अलग अलग टॉर्मेंटेड सोल्स के स्पिरिट्स को मिला के इसको बनाया गया है। तो मतलब ये कि ये एक गुना नहीं बल्कि सात गुना ज्यादा डेंजरस है। और हमें आगे के एपिसोड्स में अराउंड फाइव या सिक्स एपिसोड में हमें ये भी मालूम चलता है कि जितने लोग मारे जाते हैं जरूरी नहीं है कि वो सारे ही स्पिरिट्स बन के हॉन्ट कर रहे हों। और हमें ये भी मालूम चलता है कि किसी भी भूत को अपने आप को अटैच करने के लिए या हमारी दुनिया में आने के लिए एक सोर्स चाहिए। सोर्स किसी भी टाइप का ऑब्जेक्ट हो सकता है जिससे वो अपने आप को अटैच कर सकते हैं। और वो लोग अपने आप को अटैच कैसे करते हैं? वो इस तरीके से करते कि जब वो लोग मर रहे होते हैं तो वो बहुत ज्यादा इंटेंस ट्रॉमा को गो थ्रू करते हैं कि उनकी जो बॉडी है वो उस सोर्स को अपने आप से अटैच कर लेती है। अब हम लोग पहले एपिसोड की बात कर लें तो उसमें हमें एक भूत के बारे में मालूम चलता है जिसका नाम होता है एनाबेल वार्ड। और हमें यहाँ पे ये भी मालूम चलता है कि उसको बहुत ही ज्यादा बेरहमी से मार दिया गया था और उसका जो यहाँ पे सोर्स था वो एक रिंग था। और ऐसा हम ये भी समझ सकते हैं वो द बोन ग्लास जो है वो भी एक तरीके का सोर्स है, मगर यहाँ पे वो सिर्फ एक सोर्स नहीं है बल्कि उसके अंदर सेवन डिफरेंट सोर्सेज हैं, क्योंकि यहाँ पे सात अलग अलग सोल्स का टॉर्मेंट हुआ हुआ चीज इसमें फंसा है। अब यहाँ पे हम एपिसोड सेवन की बात करेंगे क्योंकि वहाँ पे हमें मालूम चलता है कि जब लूसी और उसका जो पार्टनर है एंथनी लॉकवुड वो किसी तरह से लड़ाई करते टाइम मैनेज कर पाते हैं उस बोन ग्लास मिरर को चुराने का, जहाँ पे एक सीक्रेट ऑक्शन हो रहा होता है वहाँ से, और उसको मैनेज कर पाते हैं किसी तरह से एक रिवर में लाके फेंकने का, जहाँ से एक और मेंबर जो LOCKWOOD AND CO का होता है जॉर्ज करीम, वो उसको पकड़ लेता है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि लूसी और एंथनी को नहीं पता होता है कि यहाँ पे जॉर्ज ने दोस्ती करी है एक लड़की से जिसका नाम है पैमेला। और उससे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे किसी को भी नहीं मालूम होता कि पैमेला का इंटेंशन क्या है। उसका इंटेंशन ये होता है कि वो उस बोन मिरर को यूज करने वाली है चीजों को जानने के लिए कि एक्चुअली में ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं वो शुरू कहाँ से हुई थी, मगर वो ये चीज अकेले करना चाहती है। अब ये एग्जैक्टली उसका इंटेंशन है कि नहीं ये भी क्लियर नहीं होता, मगर एटलीस्ट ये सेम चीज उसने जॉर्ज को बोली होती है। अब यहाँ पे एक और चीज होता है कि एंथनी और लूसी को देख के लग रहा है कि वो एक दूसरे को पसंद करने लग गए हैं और इस वजह से जॉर्ज को थोड़ा सा आउट ऑफ प्लेस फील होने लगता है और शायद ये एक रीजन है कि वो पैमला की तरफ अट्रैक्टेड फील हो रहा होता है। तब तक हमें पैरेलली ये भी दिखाया जाता है कि एंथनी और लूसी साथ में है, जहाँ वो एक किताब को पढ़ते हैं जिसका नाम होता है the confessions of Mary Dulac. यहाँ हमें मालूम चलता है कि उन्होंने इस बुक को चुराया होता है एक ब्लैक लाइब्रेरी से, जो बेसिकली फिट्स के आर्काइव्स के अंदर होता है। अब एक बार मरिसा फिट्स की भी बात कर लेते हैं तो मालूम चलता है कि उसको सबसे ज्यादा पावरफुल स्ट्रॉन्गेस्ट टैलेंट माना जाता है आज तक की दुनिया में, और वही एक इंसान थी लूसी के आने के पहले तक जिसने टाइप थर्ड वाले गोस्ट से कम्युनिकेट करना पॉसिबल करा था। हमें यह मालूम चलता है कि उसने एक कंपनी स्टार्ट करी थी जिसका नाम होता है द फिट्स एजेंसी, और वो इंग्लैंड की सबसे बड़ी गोस्ट हंटिंग एजेंसी होती है। और यहाँ इस एजेंसी के अंदर बहुत सारे पुराने रेलिक्स रखे हुए होते हैं जो पुराने पुराने टूम्स के अंदर से उनको लाया गया होता है। अब यहाँ पे the confession of Mary Dulac वाली किताब इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे हमें कहानी बताई जाती है उस बोन ग्लास मिरर के बारे में। और कहानी ये होती है कि एक आदमी होता है जिसका नाम होता है एडमंड बिकरस्टाफ, और वो एक पुराने टाइम का अकल्टिस्ट हुआ करता था जो विचक्राफ्ट से एक्सपेरिमेंट करता था मरे हुए लोगों पे, और उससे उसने इस बोन ग्लास को एग्जिस्टेंस में लाया था। अब आपको याद होगा कि मैंने बताया है कि उस बोन ग्लास के अंदर सात अलग-अलग लोगों की टॉर्मेंटेड सोल्स फंसी हुई हैं। तो यहाँ पर इस एडमंड वाले आदमी ने उन सात अलग-अलग सोल्स को टॉर्चर करा था जो बेसिकली उसके पेशेंट्स हुआ करते थे उनको, और उनके बोन्स का इस्तेमाल करा था उसने इस चीज को बनाने के लिए। अब हम यहाँ पे मैरी डुलाक के बुक के इलस्ट्रेशंस मतलब ड्राइंग्स पे ध्यान दें अगर, तो एंथनी और लूसी को वहाँ पे एक ड्राइंग में दिखा था कि एक स्पाइरल टाइप का फॉर्मेशन हुआ हुआ है, और हमें याद है कि जॉर्ज ऐसा ही स्पाइरल टाइप की ड्राइंग बनाता था पूरे किचन के अराउंड। और जहाँ तक आपको मैं एपिसोड फोर याद दिला दूं, वहाँ पे जब ये लोग बोन ग्लास को ला रहे थे उस टाइम पे जॉर्ज ने थोड़े ही स्प्लिट सेकंड के लिए ही सही इसके स्पाइरल के अंदर देखा था, और इसी चीज के चलते वो धीरे धीरे बहुत ही ज्यादा इस चीज को लेके ऑब्सेस होने लगा था। और अब एंथनी और लूसी को मालूम चल जाता है कि हो ना हो जॉर्ज पक्की तरीके से खतरे में है। अब यहाँ पे टाइप थ्री गोस्ट हमें एक दिखाया जाता है जिसका नाम होता है स्कल, और दोनों इसकी मदद लेते हैं। और वो जो गोस्ट होता है वो एक जार के अंदर बंद होता है और हमें मालूम चलता है कि वो एडमंड का पहले सर्वेंट रह चुका है। और यहाँ पे उसके थ्रू एंथनी और लूसी को मालूम चलता है कि द लुकिंग ग्लास जो है एक्चुअली में वो मिरर नहीं है बल्कि उल्टा एक तरीके का विंडो है, और जो भी लोग उसके अंदर देखते हैं वो सारे मारे ही जाते हैं। और इसी चीज के चलते वो लोग वापस जाते हैं एडमंड के घर में, जिससे कि वो जॉर्ज और पैमेला को रोक सके जो भी वो करना चाह रहे हैं उससे। जब वो लोग वहाँ पर होते हैं तब जॉर्ज को वहाँ पे एक आदमी मिलता है जो फिट्स का एजेंट होता है जिसका नाम होता है क्विल किप्स, और वो वहाँ पे ऑलरेडी एक स्पिरिट से लड़ रहा होता है। और यहाँ पे हमें ये भी मालूम चलता है कि उसको उस एजेंसी का नहीं बल्कि उस कंट्री का one of the best agent माना जाता है। मगर यहाँ पे जिस तरीके से वो फाइट कर रहा है उसको देख के थोड़ा सा इस चीज को लेके डाउट होने लगता है, क्योंकि यहाँ पे उल्टा जॉर्ज उसकी जान बचाता है और हमें यहाँ मालूम चलता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि क्विल्स जो है वो धीरे धीरे उसका जो टैलेंट है उसको वो लूज कर रहा है, क्योंकि उसकी जो एज है वो बढ़ रही है। और यहाँ पे हमें मालूम चलता है कि जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे जो बच्चे हैं वो इस चीज का टैलेंट भी लूज करते चलते हैं। मगर इसके आगे जो रिमेनिंग है सीरीज का एक्सप्लेनेशन वो मैं आपको सेकंड पार्ट में समझा के खत्म कर दूंगी। और अगर आपने यहाँ तक देखा है और आपको पसंद आया है then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.